राधे राधे मित्रों, मैं Sonia Bhatia आज आपका फिर से स्वागत करती हूँ अपने इस YouTube channel Aastha aurJyotish Gyan में। मित्रों, कभी-कभी हम जब दूध को उबालते हैं तो वह उबलकर गिर जाता है, तो हम सोचते हैं कि यह अपशकुन हो गया या अशुभ है। तो वह किस तरह से हमारे जीवन में अशुभ असर डालता है, आइए जानते हैं। जमीन पर dudh girna होता है अशुभ, जानिए किस बात के हो सकते हैं संकेत। jyotish शास्त्र में दूध को chandrma का कारक माना गया है और इसका गिरना बहुत अपशकुन होता है। माना जाता है कि दूध बार-बार girne से chandra dosh लगता है। यह कई तरह से अशुभ संकेत देता है। दूध को chandrma का कारक माना जाता है। dharmik rup se dudh का vishesh mahatv है। कच्चे दूध का इस्तेमाल शिवलिंग पर चढ़ाने के साथ-साथ पूजन सामग्री में रखने तक का होता है। shakun shastra में दूध को कई बार शुभ और अशुभ संकेतों से जोड़ा जाता है। उबलता हुआ dudh girna काफ़ी अपशकुन होता है। ऐसा माना जाता है कि gas par chada dudh बार-बार girne से chandra dosh लगता है। साथ ही घर में नकारात्मक शक्तियों का प्रवेश होता है। मान्यता है कि बार-बार dudh girne से देवी अन्नपूर्णा भी नाराज हो जाती है। अगर आप दूध उबाल रहे हैं और वो अचानक गिर जाए और ऐसा अक्सर हो तो आपको सतर्क हो जाना चाहिए। आइए जानते हैं dudh girne पर किस तरह के अशुभ संकेत मिलते हैं। इस बात का संकेत देता है dudh girna। gas पर उबलता हुआ दूध बार-बार girne से घर के सदस्यों की मानसिक स्थिति पर प्रभाव पड़ता है। गिरता दूध chandra dosh को बढ़ाता है। इसकी वजह से घर में हमेशा तनाव की स्थिति बनी रहती है। हाथ से अक्सर दूध का गिलास छूट जाना और जमीन पर गिर जाना बहुत ही अपशकुन माना जाता है। shakun shastra के अनुसार मानसिक स्थिति के साथ-साथ आर्थिक स्थिति पर भी नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। परिवार में बढ़ता है कलह। gas पर दूध उबालते समय आग का उपयोग होता है, जो कि mangal का कारक होता है। mangal और chandrma एक दूसरे के विपरीत माने जाते हैं। उबलता दूध अक्सर गिर जाता है तो परिवार में झगड़े की स्थिति पैदा करता है। chandrma और mangal के मिलने से घर में दरिद्रता आने लगती है। दूध का कभी-कभी गिरना सामान्य होता है, लेकिन अक्सर गिरना इस बात का संकेत देता है कि घर में कोई वास्तु दोष है।
बढ़ता है आर्थिक संकट। dudh ke girne se घर में सुख समृद्धि में कमी आती है। अगर बार बार दूध गिर रहा है तो परिवार के सदस्यों के बीच लड़ाई झगड़े होने की संभावना रहती है। माना जाता है कि chandrma के कमजोर होने पर भी ऐसा होता है। दूध गिरने से घर में आर्थिक संकट बढ़ता है। अगर रोज दूध उबलकर गिर रहा है तो इसका अर्थ है कि आपके घर में कोई वास्तु दोष है। दूध से जुड़ा उपाय। अगर अक्सर आपसे दूध गिर जाता है तो आपको माँ अन्नपूर्णा से क्षमा मांगनी चाहिए। chandra dosh से बचने के लिए मोती रत्न धारण करें और चंद्रदेव को जल चढ़ाएं। chandrma और mangal ग्रह को शांत करने के लिए कुछ उपाय जरूर करने चाहिए। घर से बाहर निकलते वक्त दूध गिर जाए तो भगवान को कुछ मीठा अर्पण करने के बाद ही घर से निकलें। तो चलिए मित्रों, आज हमने जाना कि ज़मीन पर दूध गिरना होता है अशुभ और वह किस किस बात का संकेत देता है। तो चलिए मित्रों, अब मैं आपसे विदा लेती हूँ। विदा लेने से पहले बता दूँ कि मेरे Aastha aurJyotish Gyan के दर्शक अगर अपनी कुंडली का विश्लेषण मुझसे करवाना चाहते हैं तो यह मेरा कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मैं मात्र पाँच सौ रुपये में आपकी कुंडली का विश्लेषण करूंगी। यह डिस्काउंट मैंने जनवरी माह तक रखा हुआ है क्योंकि नया साल आने वाला है। सब लोगों को जिज्ञासा होती है कि वह जाने कि उनका नया साल कैसा आने वाला है। तो चलिए मित्रों, अगर यह मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे इस यूट्यूब चैनल Aastha aurJyotish Gyan को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। धन्यवाद मित्रों।